ऑटोमोटिव और इंडस्ट्रियल कंपोनेंट की निर्माता कंपनी Schaeffler India ने अगले तीन वर्षों में भारत में 1500 करोड़ रुपए के निवेश से क्षमता विस्तार का प्रस्ताव रखा है, जिसमें शुरुआती 300 करोड़ रुपए के निवेश के साथ होसुर में नई फैक्ट्री की स्थापना शामिल होगी। यहाँ पर कंपनी सिर्फ भारत के अंदर ही अपना फोकस नहीं कर रही है, बल्कि ग्लोबली डिमांड को पूरा कर रही है। साथ ही साथ make in india इनिशिएटिव को भी बढ़ावा दे रही है। बता दें कि Schaeffler India भारत के ऑटोमोटिव क्षेत्र के लिए बेयरिंग और अन्य कलपुर्जों का प्रमुख आपूर्ति करता है, जो दुनिया के सबसे बड़े सेक्टरों में से एक है। वहीं कंपनी के कंपोनेंट का उपयोग मारुति सुजुकी, टाटा मोटर्स और महिंद्रा एंड महिंद्रा जैसे प्रमुख ऑटोमोबाइल निर्माता द्वारा किया जाता है। साथ ही Schaeffler India wind turbines, mining equipment और टेक्सटाइल मशीनरी सहित इंडस्ट्रियल सेक्टर के लिए कंपोनेंट की आपूर्ति भी करती है। बता दें कि Schaeffler India सिर्फ डीजल गाड़ियों के कंपोनेंट का निर्माण ही नहीं करती है, बल्कि वो इलेक्ट्रिक व्हीकल के कंपोनेंट में भी अपनी पकड़ बनाए हुए है, जो इसकी मजबूती को साफ दर्शाता है। कुल मिलाकर Schaeffler India की क्षमता में विस्तार कंपनी और भारतीय अर्थव्यवस्था दोनों के लिए सकारात्मक विकास है। बता दें कि नई प्रोडक्शन लाइन में निवेश करके और अपनी मौजूदा सुविधा का विस्तार करके Schaeffler India भारत के मोटर वाहन और औद्योगिक क्षेत्रों में उच्च गुणवत्ता वाले कंपोनेंट की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए अच्छी स्थिति में आ गई है। साथ ही साथ नए निवेश के साथ नए रोजगार सर्जित करने में भी मदद मिलेगी और make in india पहल के तहत घरेलू विनिर्माण को बढ़ावा देने के देश के प्रयासों का भी समर्थन करेगी। वहीं दूसरी बड़ी खबर भारत के L&T से जुड़ी हुई है, जिसने सऊदी में एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट हासिल कर लिया है। जैसा कि आप जानते होंगे, जितने दूसरे देश भारत पर निर्भर होंगे, भारत की मजबूती उतनी बढ़ती दिखेगी। ऐसा ही कुछ देखने को भी मिला है, जहां सऊदी भारत पर निर्भर होता नजर आया है। भारत की दिग्गज L&T ने सऊदी में एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट जीत लिया है, जिसके अंतर्गत सऊदी में बड़ी रिफाइनरियां लगाई जाएंगी, जो कि साढ़े चार हजार से साढ़े पाँच हजार करोड़ रुपए के बीच रहने वाली हैं, जिसमें भारतीय इंजीनियरिंग फर्म L&T और ब्रिटेन स्थित Subsea सेवन की साझेदारी ने सऊदी अरामको से ऑफशोर कॉन्ट्रैक्ट हासिल कर लिया है। और यहाँ पर L&T काम के दायरे में इंजीनियरिंग, खरीद, निर्माण और ऑफशोर स्ट्रक्चर की स्थापना और मौजूदा फैसिलिटी का अपग्रेडेशन भी करेगी। मतलब यहाँ L&T के हिस्से में एक बड़ा काम हाथ लगा है। और इस कॉन्ट्रैक्ट से अरामको ने मौजूदा 12 मिलियन बीपीडी क्षमता से 2027 तक अपनी स्थानीय तेल उत्पादन क्षमता को 13 मिलियन बैरल प्रति दिन तक तेजी से काम बढ़ाने के इरादे से आगे बढ़ रही है, जिसमें भारत की L&T का बड़ा योगदान रहने वाला है।